हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज हम देखेंगे एक और application of percentages, profit loss and discount. ये भी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो कि हर क्वेश्चन पेपर में आपको मिल ही जाएगा, एप्टीट्यूड या Quant के पेपर में बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं कि हम परसेंटेजेस के कंसेप्ट जो हमने लर्न करे थे उनको हम Profit and loss वाले क्वेश्चंस में कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बेसिक्स जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज के वीडियो में मैं सिर्फ आपको Profit and loss के और Discount के बेसिक्स बताऊंगा और अगले वीडियो में हम इसके रिलेटेड जितने भी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं उनको देखेंगे। तो पहला बेसिक जो आपको पता होना चाहिए, Cost Price क्या होता है किसी भी चीज़ का। Cost Price होता है एक्सपेंडिचर टू परचेज और प्रोड्यूस एन ऑब्जेक्ट, कि कितना पैसा हमने खर्च किया है किसी भी चीज़ को बनाने के लिए या ख़रीदने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर मैं एक मैन्युफैक्चरिंग फर्म हूँ तो एक ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए कितनी मेरी कॉस्ट I, including raw material, manufacturing expenses, labour expenses, तो कितना पैसा लगा मेरा उसको ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए, वो होता है Cost Price, कि कंपनी को कितनी कॉस्ट पड़ी या किसी पर्सन को उसकी कितनी कॉस्ट करी, कितने पे उसने ख़रीदा सेलर से। फिर होता है Selling price, कि कंपनी ने ऑब्जेक्ट को बना लिया है, अब वो उसको किस प्राइस पे बेचती है आगे, उसको हम कहते हैं Selling price. या किसी बंदे ने किसी से खरीद लिया शॉपकीपर से कुछ चीज़, उसको आगे वो कितने रुपए में बेचेगा, तो उसको कहते हैं हम Selling price. सिंपल है। Profit and loss क्या होता है? अब difference between selling price and cost price, कितने में मैंने लिया और कितने में बेचा, उन दोनों का डिफरेंस ही डिटरमिन करेगा कि मेरे को कितना मुनाफा हुआ या कितना घाटा हुआ उस ट्रांजैक्शन से। और परसेंटेज Profit और Loss कैसे कैलकुलेट करता हूँ मैं, ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जो percentage of profit and loss है ये हम Cost Price के रिलेशन में कैलकुलेट करते हैं, यानी कि जो डिनोमिनेटर में जो चीज़ आती है that is cost price. तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, selling price minus cost price divided by cost price into hundred. तो डिनोमिनेटर में जो आएगा वो Cost Price आएगा, जो बेस होगा, जो कंसेप्ट ऑफ बेस से आप रिलेट कर सकते हैं, Cost Price के रिलेशन में होगा। सिमिलरली Margin जो होता है, Margin क्या होता है, Profit को हम कैलकुलेट करते हैं as a percentage of selling price. अब ये चेंज ऑफ बेस का कंसेप्ट आप समझिए इसमें कि Profit and loss तो मेरा Cost Price होगा बेस, अगर मेरे को Margin की परसेंटेज निकालनी है तो बेस क्या होगा, Selling price. जो ऊपर का फिगर है न्यूमरेटर वो सेम रहेगी। तो ये पूरा चेंज ऑफ बेस का कंसेप्ट है कि नहीं, कि जो ऊपर वाली फिगर है that is the difference between selling price and cost price, दोनों केस में सेम रहेगी, और डिनोमिनेटर में जो फिगर है profit and loss percentage calculate करूंगा तो मैं Cost Price लिखूंगा, और अगर Margin कैलकुलेट करूंगा तो डिनोमिनेटर में Selling price के रेफरेंस में कैलकुलेट करूंगा।
मार्क्ड प्राइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो प्राइस जो प्रिंट होता है आपके प्रोडक्ट के ऊपर या लेबल के ऊपर, उसको हम बोलते हैं मार्क्ड प्राइस। अब कंपनी ने बना दिया, उसने Cost Price इतना कॉस्ट है, अब Cost Price पे बेचेगी तो कंपनी को फ़ायदा नहीं होगा, तो उसने कितना Mark Up कर रखा है, कितना Cost Price से ज़्यादा प्रिंट कर रखा है उसने अपने लेबल पे, that is markup. अब ये Mark Up क्या होता है वो दिखाता हूँ। Markup Price क्या होता है, the increment of cost price before being sold to the customer. वही कि अगर दस रुपये में मैंने चीज़ बना ली और प्रिंट मैंने कर दिया बीस रुपये, बीस रुपये पे देखिए मैं बेच नहीं रहा हूँ, बीस रुपये मेरा सिर्फ मार्क्ड अप प्राइस होगा जो लेबल पे प्रिंटेड है। बेच मैं उसे अट्ठारह पे भी सकता हूँ, नौ पे भी सकता हूँ, वो डिपेंड करेगा मैं कितना Discount दे रहा हूँ। तो यहीं से आता है Discount का कंसेप्ट। Discount ये हमेशा याद रखना है आपको कि Discount हमेशा दिया जाता है मार्क्ड प्राइस पे, जो कि उस पर प्रिंटेड है। तो Discount लोग बच्चे बहुत कंफ्यूज होकर Selling price पे लगाते हैं Discount. Discount हमेशा लगेगा मार्क्ड अप प्राइस पे, जो कि लेबल पे प्रिंटेड है। ठीक है, ये एक एग्जांपल लेके मैं आपको क्लियर हो जाएगा चार पाँच का डिफरेंस। तो फॉर्मूले हैं ये जो मैंने बताया। Profit परसेंटेज का क्या है, profit divided by cost price into hundred, यानी कि selling price minus cost price upon cost price into hundred. और Selling price का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Selling price का हो जाएगा cost price plus profit percentage जितनी हुई है, Profit परसेंटेज मैं निकालूंगा Cost Price पे। तो फॉर्मूला क्या हो गया, cost price into one plus P by hundred, P percent यानी पी बाय हंड्रेड। तो इसको मैं बेसिकली मल्टीप्लिकेशन फैक्टर जो हमने कंसेप्ट याद करा था Multiplying Factor, उसके बेसिस पे लिख सकता हूँ कि Selling price क्या होगा, cost price into multiplying factor. अब Multiplying Factor क्या हो जाएगा, वन पॉइंट एक्स लिखते हैं हम, आपको याद है। तो वन पॉइंट एक्स क्या है इस केस में, Profit की परसेंटेज कितनी है। तो selling price is equal to cost price into multiplying factor and multiplying factor क्या होगा, वन पॉइंट पी। अगर Profit होगा तो obviously multiplying factor one plus point X लिखेंगे, और अगर Loss हो रहा होगा तो Multiplying Factor हो जाएगा one minus point X. Simple decrease और इंक्रीज वाला कंसेप्ट है ये, बिल्कुल सेम है। अब ये लॉजिक की बात है, अगर मेरा Loss हो रहा है किसी चीज़ में तो Selling price कम होगा ना कॉस्ट में, जितना मेरे को पैसा लगा बनाने में उससे सस्ती बेची मैंने तभी तो Loss हुआ, तो वो multiplying factor less than one हो जाएगा, वन माइनस पॉइंट एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो Multiplying Factor का सीधा फॉर्मूला क्या है, वन पॉइंट एक्स या फिर selling price upon cost price, ये सीधा फॉर्मूला है इसका। Margin हम किस पे निकालते हैं, सिंपल पता है मैंने आपको, Selling price पे निकालना है। ऊपर सेम रहेगा, नीचे बेस Cost Price की जगह Selling price हो जाएगा।
तो चेंज ऑफ बेस की प्रॉब्लम है, जैसे मैंने बताया, अगर आपको क्वेश्चन में सपोज करो दे रखा है कि 25% Margin है किसी चीज़ पे और उसका Profit परसेंटेज निकालना है, तो चेंज ऑफ बेस का आप कंसेप्ट लगाइए सीधा, तो 25% का सीधा 20% Profit आएगा इक्विवेलेंट, सीधा चेंज ऑफ बेस। आप चेंज ऑफ बेस कैसे निकालते हैं, ये आप मेरी जो आपका लिंक फ्लैश कर रहा है अपनी स्क्रीन पे उस पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, तो आप ये आसानी से समझ जाएंगे कि 25% Margin 20% Profit के कैसे इक्वल है। बहुत ईजी कंसेप्ट है वो। अब एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज करो एक पिज़्ज़ा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो उसने कॉस्ट ऑफ मेकिंग पिज़्ज़ा क्या है वो मेरा Cost Price हो जाएगा कंपनी को, क्या हो जाएगा, उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डले हैं, कितना लेबर लगी है, कितने गैस लगा है। सपोज करो 100 रुपये मान लिया मैंने Cost Price है किसी पिज़्ज़ा का। अब प्राइस Mark Up कर दिया है 100% से, अब Mark Up मैंने कर दिया है प्राइस को, Cost Price पे Mark Up होगा जो लेबल पे प्रिंट होना चाहिए डब्बे पे पिज़्ज़ा के, तो Mark Up Cost Price पे होगा, ये ध्यान रखना है। तो 100 रुपये पे 100% Mark Up देना है मेरे को, 100 का 100% 100 रुपये ही हो गया, तो मार्क्ड अप प्राइस क्या हो जाएगा 200 रुपये, लेबल पे 200 रुपये प्रिंट हो गया। तो ये ध्यान रखना है मार्क्ड अप प्राइस किस पे होता है, Cost Price पे, Cost Price पे Mark Up देते हैं हम। अब वो क्या कह रहा है कि पिज़्ज़ा पे हमने Discount दिया 25% का। अब Discount आप याद करो किस पे देना है, Discount हमेशा जो प्रिंटेड प्राइस है लेबल पे उस पे देना है, यानी कि मार्क्ड अप प्राइस पे देना है हमें Discount. तो Discount हम 25% किस पे लगाएंगे, 200 रुपये पे, 200 रुपये पे Discount लगाएंगे 25%, वो हो गया 50 रुपये। तो हमने पिज़्ज़ा बेच दिया फाइनली 150 रुपये पे, वो क्या हो गया मेरा Selling price. तो इस, इस एग्जाम्पल से आप क्लियरली देख सकते हैं कि cost price, selling price, markup price और Discount में क्या अंतर होता है और चारों कैसे कैलकुलेट होते हैं। Cost Price पे Mark Up कैलकुलेट करते हैं हम, मार्क्ड अप प्राइस पे Discount लगाते हैं हम, और फाइनली Selling price आ जाता है हमारे पास। तो Profit इस केस में क्या हुआ, अब देखिए उसने 25% Discount दिया, लेकिन उसको Profit हुआ कि Loss हुआ, Profit ही हुआ ना। डेढ़ सौ रुपये की चीज़ थी, उसने Selling price कितना करा 150 रुपये, तो Profit कितना हुआ, selling price minus cost price यानी 50 रुपये का। और Profit परसेंटेज क्या हो जाएगी, 50 रुपये divided by the cost price, यानी 50 अपॉन 100 इंटू 100, यानी कि 50% का Profit हो गया। तो एक ही चीज़, एक ही एग्जाम्पल से मैंने आपको चारों पांचों कंसेप्ट समझा दिए कि कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब इसमें हमने क्या-क्या सीखा कि Cost Price पे Mark Up देते हैं हम तो हमारा मार्क्ड प्राइस आ जाता है। 100 रुपये का पिज़्ज़ा पे 100% Mark Up दिया तो मार्क्ड प्राइस 200 रुपये हो गया। और मार्क्ड प्राइस पे हमने Discount दिया 25% का, तो Discount किस पे लगेगा, मार्क्ड प्राइस पे, तो कितना हो गया Selling price 150 रुपये हो गया। फिगर से आप देख सकते हैं कि Cost Price से अगर मेरे को सीधा Selling price निकालना है तो बीच में दो Successive percentages हैं। सो Successive percentages का कंसेप्ट हम यहाँ पे लगाएंगे। तो दो परसेंटेजेस सक्सेसिव कौन सी है, मार्क्ड अप परसेंट और Discount परसेंट।
तो one is a percentage increase है, मार्कड अप क्या है, इंक्रीज है Cost Price पे, तो वो पॉजिटिव फिगर है। Discount क्या है, डिक्रीज है, मार्कड अप पे हमने Discount दिया तो मतलब लेस, तो ये नेगेटिव फिगर है। तो Multiplying Factor मार्कड अप के केस में क्या होगा, वन पॉइंट एक्स होगा, और Discount के उसमें Multiplying Factor क्या हो जाएगा, वन माइनस पॉइंट एक्स। ये वही, और इसका फॉर्मूला भी बताया था डायरेक्ट, अगर आपको Multiplying Factor नहीं निकालना तो सीधा आप निकाल सकते हैं A plus B plus A B upon hundred, क्योंकि डी इसमें नेगेटिव है, Discount है, तो इसलिए साइन माइनस हो जाएंगे दोनों में। तो ये फॉर्मूला आप सीधा Profit परसेंटेज निकालने में यूज़ कर सकते हैं, marked up percent minus discount percent minus marked up into discount by hundred. तो ये क्लियर होगा आपको बिल्कुल। Multiplying Factor से भी आपको निकालना सिखा दिया मैंने Profit परसेंटेज, Successive percentages के कंसेप्ट से भी आप निकाल सकते हैं Profit percentages को। अब एक लास्ट आज का टॉपिक देख लेते हैं, faulty balances. So faulty balance क्या होता है? फॉल्टी बैलेंस स्पेशल केस है Profit and loss का, ये बहुत क्वेश्चन पूछा भी जाता है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। एक ही स्लाइड में मैंने समझाने की कोशिश करी है बेसिकली होता क्या है। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम इस तरीके की होती है कि सपोज अ शॉपकीपर ने आपको एक किलो शुगर बेची, लेकिन उसने तोलते वक्त शुगर को एक किलो की जगह ऐसा सेट कर रखा है अपने वेइंग स्केल को कि उसने आपको एक किलो की जगह 900 ग्राम ही दी एक्चुअली में, ठीक है। तो अगर वो आपको ये कह रहा है कि मैं आपको कॉस्ट टू कॉस्ट भी दे रहा हूँ कि जितने की उसको पड़ी उतने की एक किलो आपको ही दे रहा है, तब भी वो Profit ले रहा है। कैसे? क्योंकि उसने आपको दी तो 900 ग्राम ही, तो कॉस्ट तो उसे 900 ग्राम की ही पड़ी, लेकिन उसने आपको दी, आपसे लिए कितने पैसे, एक किलो के लिए। तो 100 ग्राम की जितना प्राइस है शुगर का उस पर तो वो Profit कमाई गया, चाहे वो आपको कॉस्ट टू कॉस्ट ही दे रहा है, ठीक है। तो वही है फॉल्टी बैलेंस कि वो आपको कह रहा है कि मैं कॉस्ट टू कॉस्ट दे रहा हूँ, बाकी चीज़ें कांस्टेंट है, आपको बस ये कितना Profit होगा शॉपकीपर को ये निकालना है। तो इस केस में क्या होगा, 900 ग्राम का कॉस्ट टू कॉस्ट है तो Cost Price मेरा 900 ग्राम का हो गया, और selling price minus cost price क्या हो जाएगा, फिर Selling price उसने आपसे लिए कितने, हज़ार रुपये, हज़ार के हज़ार एक किलो के हिसाब से लिए आपने उससे आपसे पैसे, तो वन थाउजेंड माइनस नाइन हंड्रेड हो गया मेरा Profit, हंड्रेड ग्राम्स का Profit हो गया मेरे को, divided by nine hundred. Cost price कितने था पड़ा उसे, 900 ग्राम की पड़ी थी कॉस्ट, तो हंड्रेड बाय नाइन हंड्रेड यानी इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट का शॉपकीपर को Profit हो गया सीधा सीधा बिना Mark Up करे हुए, ठीक है। तो यही है बेसिकली शॉपकीपर आपको मतलब चीज़ें तोलने के हिसाब से गलत रीडिंग दिखाता है स्केल वो। अब ये तो सीधा लॉजिक से करा है, अब इसका सीधा फॉर्मूला भी बहुत आसान है, ये याद कर लीजिए कि जो Multiplying Factor है कितना Profit हुआ उसको निकालने के लिए is equal to actual reading जो आपका स्केल दिखा रहा है, वेइंग स्केल दिखा रहा है, एक्चुअल रीडिंग इस केस में कितनी दिखा रहा है, वन थाउजेंड की एक किलो शुगर हो गई है, दिखा एक किलो रहा है पर उसने दिया आपको नौ सौ, तो divided by amount actually it sold, amount कितना है उसने दिया आपको नौ सौ। तो ये Multiplying Factor का फॉर्मूला है सीधा सीधा, actual reading on the scale divided by the actual amount sold. तो इस केस में क्या हो जाएगा, थाउजेंड डिवाइडेड बाय नाइन हंड्रेड, यानी कि टेन अपॉन नाइन, ये हो गया Multiplying Factor. तो Profit कितना हो गया, वन अपॉन नाइन सीधा, टेन अपॉन नाइन था माइनस वन, तो वन अपॉन नाइन हो गया Profit सीधा। तो वही है eleven point one one percent profit आप इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं। ये आप याद कर लीजिए, ज़्यादा कुछ आपको लॉजिक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फिर। और ये कैसे कैसे यूज़ होता है, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं कि अगर बाय टू गेट फाइव है तो कितना Profit परसेंटेज है या कितना Loss है, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। पेट्रोल पंप में आपको उसने दिखाया कि आपको पाँच लीटर दे दिया पर दिया उसने चार ही, तो कितना Profit है। सेम वेइंग फॉल्टी बैलेंसेस के ये एग्जाम्पल हैं। तो दोस्तों अब इनके बेस्ड न्यूमेरिकल्स के साथ मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, जिसमें कि मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे पेपर्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं। ये एक्चुअल जो क्वेश्चंस मैं आपको दिखाता हूँ वो सारे किसी न किसी नेशनल लेवल पेपर पे आए हुए हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का कंसेप्ट बिल्डिंग वीडियो आपका Profit and loss को आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा, और अगले वीडियो में हम इनके न्यूमेरिकल्स देखेंगे, तब आप इन कंसेप्ट को आसानी से लगा पाएंगे। और अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and don't forget to subscribe our channel and hit the bell icon, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning.